लंबे समय कांग्रेस ने शासन किया, अभी बीजेपी का शासन है, कोई Sarna Dharma Code नहीं देना चाहता है, कोई आदिवासी को संविधान प्रदत्त अधिकार भी नहीं देना चाहता है। तो बीजेपी जीते या कांग्रेस जीते या जेएमएम जीते, आदिवासी तो हार ही हार रहा है। इसीलिए अब तक हम सब तरफ सभी राज्यों में, देश में आदिवासी लूट रहा है, मिट रहा है। अभी एक ही तरीका है कि पार्टियों की गुलामी मत करो, समाज की बात करो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. Sarna Dharma Code की जो मांग है वो लगातार जो है झारखंड में उठने लगी है और ख़ासकर जो है ये मांग जो है adivasi sengel abhiyan की ओर से उठाया जा रहा है। और इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है adivasi sengel abhiyan के राष्ट्रीय अध्यक्ष Salkhan Murmu जी हैं। ये जो है Salkhan Murmu जी आज एक बैठक बुलाए हैं आदिवासी संगठनों का। आप देख सकते हैं कि बैठक में जो है सारे आदिवासी संगठन जो है एक रणनीति बना रहे हैं, क्योंकि ये रणनीति जो है आगामी 30 दिसंबर को भारत बंद जो है बुलाया जाएगा, ये Sarna Dharma Code की मांग को लेकर। Salkhan Murmu जी, सबसे पहले तो हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
हाँ, जोहर।
सालखन जी, ये किस तरह से आपने बैठक की रणनीति बनाई है, क्योंकि जिस तरह से 30 दिसंबर को भारत बंद का आह्वान आपने किया है?
देखिए, भारत के प्रकृति पूजक आदिवासियों के लिए Sarna Dharma Code उनके अस्तित्व, पहचान, हिस्सेदारी का जीवन रेखा है। तो ये काम तभी सफल होगा जब ज़्यादा आदिवासी समाज के लोग एकजुट होकर इसमें शामिल होंगे, आंदोलन में साथ देंगे। तो भारत बंद जो 30 दिसंबर को हम लोगों ने घोषित किया है, ताकि भारत सरकार, राज्य सरकार, सभी पॉलिटिकल पार्टी और हमारे आदिवासी भाई बहन भी इसको समझे कि भारत देश में सबको धार्मिक मान्यता दी गई, हम आदिवासी को ही नहीं दिया। हमने क्या पाप किया भाई? संविधान हमारे लिए भी है। तो इस बात को अब फाइट टू फिनिश माने लेके रहेंगे, डू और डाई, उस स्पिरिट पर हम जाना चाहते हैं। तो adivasi sengel abhiyan झारखंड, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, असम, त्रिपुरा और अरुणाचल प्रदेश, सात प्रदेशों के लगभग 50 जिले और 400 आदिवासी बहुल प्रखंडों में अपने से काम कर रहा है, मगर वो काफ़ी नहीं है। हमको आदिवासी में मुंडा समाज, हो समाज, उरांव समाज, खड़िया समाज, भूमिज समाज, लोहरा समाज, पहाड़िया समाज, सबका ज़रूरत है, क्योंकि इन सबको भी Sarna Dharma Code चाहिए। तो आज की बैठक में अच्छी बात है कि आदिवासी छात्र संघ के जो केंद्रीय अध्यक्ष हैं सुशील उरांव जी यहाँ हैं, उसी प्रकार केंद्रीय सरना समिति के केंद्रीय अध्यक्ष फूलचंद तिर्की जी हैं, उसके संरक्षक भुवनेश्वर लोहरा जी हैं, हो समाज के नेतागण गणेश गगराई जी हैं, विष्णु बानरा जी हैं, सुंदर बानरा जी हैं और झारखंड बोदरा जी हैं। इन लोग हो समाज महासभा के अध्यक्ष हैं, युवा अध्यक्ष हैं, मानकी मुंडा संघ के अध्यक्ष हैं। मुंडा समाज जो खूंटी क्षेत्र मुंडा समाज का है, मुंडा समाज के अनेक संगठनों के साथ पांच बार बैठक की गई और उनके तरफ से आज तीन प्रमुख नेता बिरसा कांडीर जी उनके सचिव हैं, उसके बाद सुभाषिनी पूर्ति महिला नेत्री हैं और सुनील उड़िया ये भी नेता हैं, और हमारे रांची जिला sengel के अध्यक्ष हैं कजरू मुंडा जी, sengel प्रेसिडेंट। तो ऐसा करके उसके बाद हमारे बोकार बोकारो से भी लीडर आए हैं, प्रदेश sengel अध्यक्ष देवनारायण मुर्मू, जमशेदपुर से आए हैं सोनाराम सोरेन जो दिसम sengel परगना है। तो ये बैठक के पहले ही कई बैठक हो चुकी हैं, जैसे सरायकेला में, चाईबासा में, खूंटी में, रांची में, सब ने मन बनाया है इस बार की भारत बंद को जोर शोर से करना है। क्योंकि चुनावी वर्ष आ रहा है चौबीस, तो इसी समय यदि पूरे भारत के आदिवासी एकजुट होकर Sarna Dharma Code के लिए केवल एकता और रैली नहीं, आंदोलन भी करेंगे, जबरदस्त आंदोलन, ताकि भारत सरकार को लगे इनके ताकत से हमारा काम बिगड़ सकता है। रेल रोड चक्का जाम होने से अर्थव्यवस्था में काफ़ी कुछ गड़बड़ी पैदा हो सकती है, जो हम लोग नहीं चाहते हैं। तो हम लोग चाहते हैं Sarna Dharma Code हम लोग को दिया जाए, तो इसलिए आज की ये बैठक है।
पिछले दिनों हाँ, पिछले दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है झारखंड स्थापना दिवस के अवसर पर यहाँ पर आए थे और आने के बाद जो है आपने भी कहा था कि अगर Sarna Dharma Code की मान्यता अगर नहीं दी जाती है तो एक बड़ा जो है उलगुलान होगा, यही परिणाम देखा जाएगा।
देखिए, हम लोग माननीय प्रधानमंत्री के उली हातू विजिट पंद्रह नवंबर 2023 और महामहिम राष्ट्रपति का बारीपदा विजिट 20 नवंबर 2023 से भी आ, दुखी हैं कि इन्होंने सरना पर कुछ नहीं किया।
हम्म, हम्म।
और Sarna Dharma Code के लिए 15 नवंबर को प्रधानमंत्री जी के आगमन के पहले हमारे पांच नेताओं ने आत्मदाह की घोषणा किया था।
हाँ जी।
उसमें से एक अभी यहाँ बैठा है चंद्रमोहन मार्डी, ये बोकारो से हैं, उसको और पांचों को दो दिन पहले ही गिरफ्तार कर लिया गया था।
हम्म, हम्म। जी।
तो हम लोग अभी फाइट टू फिनिश माने लेके रहेंगे, चूँकि संविधान का मामला है, जैन से हम ज़्यादा हैं और हम यदि नहीं लेंगे तो हमको जबरन हिंदू मुसलमान ईसाई बनाया जाएगा, तो हम तो कहीं के नहीं रहे। तो ये भारत देश का संविधान हमारे लिए है कि बाकी के लिए है? हमारे लिए भी है, तो हमको संविधान के तहत न्याय मिलनी चाहिए। तो हम लोग की कोशिश है कि सबको जोड़ के एक बड़ा आंदोलन हम लोग खड़ा करेंगे। और यहाँ पर और एक बात जो है, हमारे बहुत सारे आदिवासी नेता एमएलए, एमपी, मंत्री, मुख्यमंत्री बन रहे हैं, आरक्षण कोटा से बनने के बाद फिर आदिवासी का बात नहीं करते हैं। तो ये लोग भी एक प्रकार से हम लोगों के साथ धोखेबाजी कर रहे हैं, तो हम इनके भरोसे भी नहीं रहना चाहते हैं, पार्टियों के भरोसे भी नहीं, नेताओं के भी नहीं, संगठनों के भी नहीं। अब जनता को समझा के विश्वास में लेके एक बड़ी ताकत बना के आंदोलन को सफल करना चाहते हैं।
तो इस बार क्या माना जाए, जो भारत बंद जो है सफल होगा? क्योंकि कई बंद जो बोले।
नहीं, सफल तो होना ही है, क्योंकि हमारा संगठन है, लोगों का समर्थन है। और अभी जिस क्षेत्र में हम लोग थोड़ा अपने को कमज़ोर पा रहे थे, रांची, गुमला, लोहरदगा, सिमडेगा, खूंटी, यहाँ भी माहौल गर्मा गया है, तो इसलिए डबल सफलता होना है, होगा, सफल होगा।
अच्छा, जिस तरह से चुनाव परिणाम आए पांच राज्यों की, यानी तीन राज्यों में जो है भाजपा जो है एक बड़ी जीत हासिल की है, क्या कहेंगे इस पर?
नहीं, कोई भी चुनाव जीते, कोई भी चुनाव हारे, आदिवासी समाज का हार निश्चित है। इसलिए हम लोग को इससे ना खुश होना है ना नाराज होना है। कोई भी जीतता है आदिवासी का तो गला ही ना घोट रहा है। पचहत्तर साल देश को आज़ाद हुए, लंबे समय कांग्रेस ने शासन किया, अभी बीजेपी का शासन है। कोई Sarna Dharma Code नहीं देना चाहता है, कोई आदिवासी को संविधान प्रदत्त अधिकार भी नहीं देना चाहता है। तो बीजेपी जीते या कांग्रेस जीते या जेएमएम जीते, आदिवासी तो हार ही हार रहा है। इसीलिए अब तक हम सब तरफ सभी राज्यों में, देश में आदिवासी लूट रहा है, मिट रहा है। अभी एक ही तरीका है कि पार्टियों की गुलामी मत करो, समाज की बात करो, हंसा बसा जाति धर्म।